जिस दिन सोमवार और अमावस्या तिथि हो उसे सोमवती अमावस्या कहते हैं। इस दिन पितरों का तर्पण कर दान पुण्य का विशेष महत्व है। इस दिन पीपल के पेड़ की पूजा व 108 परिक्रमा करना चाहिए। इस दिन परिक्रमा में पैसा, फल, मिठाई आदि चढ़ानी चाहिए। बच्चों को फल तथा मिठाई बांटने से विशेष फल मिलता है। इस दिन का शास्त्रों में विशेष महत्व है। इस व्रत को सुहागिन स्त्रियां अपने पति व पुत्र की दीर्घायु के लिए व अखंड सौभाग्य के लिए करती है। सोमवती अमावस्या की कथा। एक साहूकार था, उसके सात बेटे, बहू व एक बेटी थी। उसके घर एक जोगी भिक्षा लेने आता। जब बहुएं भिक्षा देती तो वह ले लेता और जब बेटी देती तो जोगी भिक्षा नहीं लेता और बोलता, बेटी सुहागिन तो है पर इसके भाग्य में दुख लिखा है। ऐसा सुनकर बेटी दुबली होने लगी तो बेटी की माँ ने बेटी से पूछा, तू क्यों सूख रही है? बेटी ने माँ को जोगी वाली बात बताई। दूसरे दिन माँ ने छुपकर जोगी की बात सुन ली और जोगी के पांव पकड़ लिए और कहा कि आप ही कुछ इसका उपाय बताइए। जोगी ने कहा कि सात समुद्र पार एक सोना धोबन रहती है, वह सोमवती अमावस्या का व्रत करती है। यदि वह सोमवती अमावस्या का फल इसको दे दें तो इसके भाग्य में लिखे दुख टल जाएंगे। उसकी माँ सोना धोबन की तलाश में सात समुद्र पार सोना धोबन को ढूंढने चली गई। रास्ते में पीपल के पेड़ के नीचे विश्राम करने लगी तो देखा एक सांप गरुड़ पक्षी के बच्चों को खा रहा था, तो उसने सांप को मार दिया। इतने में गरुड़ पक्षी का जोड़ा उड़ता उड़ता आकाश से आया और चोंच मारने लगा। तो वो बोली, मैंने तो तेरे बच्चों को बचाया है, तेरा गुनहगार मरा पड़ा है। गरुड़ बोला, जो मांगना है सो मांगो। लड़की की माँ बोली, मुझे सात समुद्र पार पहुंचा दो। गरुड़ ने उसे सोना धोबन के घर के पास उसको छोड़ दिया। वहाँ सोना धोबन के साथ बहू व बेटे थे। बहुएं काम करते हुए लड़ती थी। लड़की की माँ सोना धोबन को खुश करने के लिए सारा काम सबके उठने से पहले कर देती। सब सोचने लगते कि यह काम कौन करता है। सोना धोबन ने सोचा, सारा काम कौन सी बहू करती है, देखना चाहिए। सोना धोबन चुपचाप आंख बंद करके सो गई तो देखा एक औरत आई और सारा काम करके जाने लगी। सोना धोबन ने उससे रोक कर पूछा, तू किस स्वार्थ से मेरे यहाँ काम करती है? साहूकारनी बोली, मेरी बेटी को आप अपना सोमवती अमावस्या का पुण्य दे दें और सारी बात बताई। धोबन तैयार हो गई। अपने घर वालों को बोल दिया कि मेरे आने तक किसी को भी घर के बाहर न जाने देना। साहूकारनी के साथ सोना धोबन उसके घर आ गई। बेटी के ब्याह की तैयारी करी। दूल्हा दुल्हन फेरे में बैठे। दूल्हा के पास सोना धोबन मिट्टी की हांडी, कच्चा दूध, कच्चा सूत लेकर बैठ गई। इतने में दूल्हे को डसने के लिए सांप आया। धोबन ने उसे हांडी में डाला और कच्चे सूत से हांडी को बांध दिया। तो सांप बोला, दूल्हा तो डर के मारे मर गया, तू उसे जीवन दान दे।
सोना धोबन ने उसके ऊपर छिट्टे दिए और कहा, आज तक जितनी सोमवती अमावस्या करी उसका पुण्य साहूकार की बेटी को लगना और आगे जो अमावस्या करूँ उसका फल मेरे पति को लगना। इतना बोलते ही दूल्हा उठ गया। काम पूरा हुआ। वो अपने घर जाने लगी तो साहूकार ने बोली, मैं आपको क्या दूं? तब सीमा धोबन बोली, मुझे क्या चाहिए, बस एक मिट्टी की हांडी दे दो। रास्ते में अमावस्या आई। उसने हांडी के 108 टुकड़े कर पीपल के नीचे रखे। तेरह टुकड़े एक जगह रखे। वह पीपल के 108 परिक्रमा दी और टुकड़े पीपल में गाड़ दिए। घर जाने लगी। घर आई तो उसका पति मरा पड़ा था। उसने पति पर सुहाग का छिट्टा दिया और कहा, मेरी अमावस्या का फल मेरे पति को मिले। ऐसा कहते ही उसका पति जीवित हो गया। एक ब्राह्मण आया और बोला, सोमवती अमावस्या का जो किया है वो दान दो। सोना धोबन बोली, रास्ते में अमावस्या आई, कुछ नहीं कर पाई, जो किया वो पीपल के नीचे गाड़ दिया। ब्राह्मण ने जगह खोदी तो पाया कि वहाँ 108 व 13 सोने के टुकड़े रखे हैं। इकट्ठे करके वो घर आया और धोबन से बोला, इतना धर्म किया और कहती है कुछ नहीं किया। सोना धोबन बोली, ये सब तुम्हारे बाग का है, आप ले जाओ। ब्राह्मण बोला, मेरा तो चौथा हिस्सा ही है, बाकी तीन हिस्सा आपकी इच्छा हो उसको देना। ब्राह्मण ने नगर में ढिंडोरा पिटा दिया। सब जन सोमवती अमावस्या का व्रत करे। हे सोमवती अमावस्या, साहूकार की बेटी को दिया वैसा अमर सुहाग सबको देना। जय बोलो सोमवती अमावस्या की जय। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Okay, thank you everyone.